इस वीडियो में हम जानेंगे कि उम्र कैसे निकाला जाता है, किसी का भी एज कैसे निकाला जाता है, उसके आज के डेट में, आज के तारीख में किसी व्यक्ति का उम्र क्या है, वह कितने साल का हुआ, कितने महीने का हुआ और कितने दिन का हुआ, यह सब निकालना हम सीख जाएंगे इस वीडियो में। तो आपको सिर्फ और सिर्फ इस वीडियो को अंत तक देखना है और पूरे ध्यान से देखना है। जी हाँ, यदि आप उम्र निकालना चाहते होंगे तो इस वीडियो को अंत तक देखिए, वरना कोई बात नहीं। तो चलिए अब हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले क्या करना होगा कि जिस भी तारीख में, दिन में या साल में एज निकालना होगा, पहले हम उसको लिखेंगे और ऊपर लिखेंगे। तो जैसे में मान लीजिए कि हमें 22 तारीख को, ठीक, आज का ही डेट ले लीजिए, मान लेते हैं कि मान लीजिए 22 तारीख हो गया, ठीक, बारहवा महीना और 2020 हो गया, ठीक। और हमें निकालना है कि 22 तारीख को बारहवा महीना 2020 में वह व्यक्ति कितने साल का हुआ, जिसका भी उम्र निकालना होगा ना, तो उसका जन्म तिथि हम नीचे लिख देंगे। तो मान लीजिए उसका जन्म का जो तारीख है वह है 25, जो महीना है मान लीजिए कि छठा महीना है, और साल मान लीजिए कि 2000, कोई भी साल भी मान लीजिए 4 है, ठीक। तो अब हमें देखना है इसी को कि किस तरह से उम्र इसका आखिर निकाला जाएगा। तो देखिए, उम्र निकालने के लिए सबसे जो पहला काम करना है वह क्या करना है, जिस दिन निकालना होगा ना तो वह डेट ऊपर लिखेंगे हम, और उसके बाद जिसके भी उम्र निकालना होगा तो उसके जन्म तिथि को नीचे लिखेंगे। तो वो हमने तो काम दोनों कर दिए। अब देखिए इसमें अब घटा देना है, इन दोनों को घटा देंगे ना तो उसका उम्र निकल जाएगा सही सही कि वह कितने साल का हुआ, कितने महीने का हुआ, और यहाँ तक कि दिन भी मालूम चल जाएगा कि वह कितने दिन का हुआ। तो चलिए अब हम इसको समझते हैं। तो देखिए इसको घटाना है और घटा देंगे तो उसका उम्र निकल जाएगा। लेकिन एक बात यहीं पर जो समझने वाली बात है वह यह है कि यह घटाव सिंपल घटाव की तरह नहीं होता है। सिंपल घटाव में क्या किया जाता है, देखिए सिंपल घटाव जो होता है उसमें इधर से इधर घटाया जाता है, यानी कि दाहिने साइड से बाएं साइड में घटाया जाता है और उसके अलग-अलग नियम होता है। लेकिन उम्र निकालने वाले जो घटाव होता है यह सिंपल घटाव नहीं होता है, इसमें अलग नियम होता है और इसमें साफा अलग नियम होता है। देखिए इसका नियम होता है कि बाएं से दाएं जाया जाता है, इसमें इधर से हम घटाना शुरू करेंगे न कि इधर से। तो पहला रूल क्या इसमें याद रखना है वह कि इसमें बाएं से दाएं घटाना है, ठीक। इधर से जिधर डेट लिखा रहेगा हम उधर से घटाना शुरू करेंगे, तो हम इधर से घटाएंगे। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर है 22 और यहाँ पर है 25, अब बात यह है कि बाईस मले पच्चीस तो घटेगा नहीं, क्योंकि पच्चीस अधिक हैं और इसलिए मैं यहाँ पर पच्चीस लिखा ताकि आपको समझा सकूँ कि यदि घटाना पड़े तो किस तरह से घटाया जाता है, ठीक। तो अब देखिए कि हम बाईस मले पच्चीस कैसे घटाएंगे। इस तरह से तो घटेगा नहीं, तो यह जो है बारह से उधार लेगा या हासिल लेगा, ठीक। कोई भी बात कहिए तो यह मान लीजिए कि बारह से हासिल लेगा यह बाईस, तो अब देखिए यह कितना हासिल लेगा। सिंपल घटाव में जो होता था उसमें तो दस हासिल लिया जाता था, लेकिन यह दस हासिल नहीं लेगा। देखिए यह जो है महीना है, ठीक, और एक महीना कितने दिन का होता है, तीस दिन का होता है, ठीक। एक महीना लगभग में माना जाए तो वह तीस दिन का होता है। तो यह जब भी हासिल लेगा दिन, यह एक हासिल नहीं लेगा इससे, बल्कि पूरा का पूरा एक महीना लेगा, ठीक। तो इससे एक महीना हासिल ले लिया या फिर बारह से एक ले लिया तो एक देगा, तो इसके लिए तो वह महीना हो जा रहा है ना, दिन है तो, तो इसमें तीस जुड़ जाएगा। तो पहले से बाईस हैं, ठीक, समझिएगा अच्छे से, और तीस जुड़ गया तो अब कितना हो गया, दो बावन हो गया, ठीक, समझ में आ रहा है। और यह बारह था तो ग्यारह हो गया, एक हासिल दिया इसको तो यह तीस हो गया। समझ में आ रहा है यह क्यों तीस हुआ, क्योंकि यह महीना है और यह दिन है, तो महीना जब दिन में चेंज होगा तो उसका मान बढ़ जाएगा। तो इसीलिए यहाँ से तो एक हासिल दिया, लेकिन यह जो हो गया वह हो गया तीस हो गया। तब देखिए हम इसमें तीस जोड़ेंगे तो हो जा रहा है बावन। अब हमें बावन में से पच्चीस घटाना है, अब तो घट जाएगा, आराम से घट जाएगा। तो हम यहाँ पर बावन में से पच्चीस घटा देंगे, तो घटाएंगे तो कितना आएगा, देखिए यहाँ पर यह हासिल लेगा। अब सिंपल घटाओ यहाँ पर करना है, तो यह हासिल लेगा जो दो है वह पाँच से हासिल लेगा, और दो पाँच से हासिल लेगा तो हो जाएगा बारह, और बारह मले पाँच घटी तो हो जाए सात, और यहाँ पर हो जाएगा यह पाँच जो है वह हासिल दे दिया इसको तो हो गया चार, और चार मले दो घटा तो हो गया दो। समझ में आ रहा है। तो यहाँ पर हो जाएगा सत्ताईस, ठीक। अब इसको हम मिटकार देते हैं। यहाँ तक पहले समझ में आ गया पहला लाइन कि यह जो है बाईस यह कम था तो यह हासिल लिया इससे एक हासिल लिया और एक महीना हासिल लिया इससे, तो इसमें जुड़ा तो वह तीस हो गया, ठीक। देखिए महीना दिन में जुड़ेगा तो वह दिन बनकर ही ना जुड़ेगा। अब बाईस दिन और एक महीना इस तरह से तो जुड़ेगा नहीं, बाईस दिन और प्लस एक महीना, इकाई दोनों का समान रहना चाहिए ना, और समान रहेगा कब, जब महीना को भी हम दिन में चेंज कर देंगे। तो दिन में चेंज करेंगे तो यह एक के जगह पर क्या हो जाएगा, तीस हो जाएगा। यह अच्छे से समझ में आ गया कि क्यों तीस हुआ। अब देखिए यहाँ पर हो गया ग्यारह, बारह था तो एक हासिल दिया था तो ग्यारह हो गया। अब ग्यारह मले छः तो घट जाइए आराम से, तो यहाँ पर हम छः घटा देंगे। तो देखिए ग्यारह मले छः घटाएंगे तो कितना आएगा, पाँच आएगा।
छः पाँच ग्यारह होता है तो ग्यारह में से छः घटा पाँच बचा। अब यहाँ पर तो घट जाएगा सिंपल घटाओ, क्योंकि इसमें अब कोई दिक्कत नहीं है, यह छोटा है और यह बड़ा है तो यह आराम से घट जाएगा। और यह भी घट गया आराम से क्योंकि यह बड़ा था, यह छोटा था। इस सिर्फ इसमें दिक्कत हुआ क्योंकि यह छोटा हो गया था और यह बड़ा हो गया था। अब यहाँ पर घटा दीजिए, यह जीरो है, एक हासिल लेगा तो हो जाएगा दस, और दस में चार घटी छः बचेगा। और यहाँ पर दो था तो एक हासिल दे दिया इसको, तो यहाँ पर हो गया एक, और यह हो जाएगा जीरो, और यह हो जाएगा जीरो। तो इस व्यक्ति का जो साल हुआ, महीना हुआ, वह हुआ सोलह साल पाँच महीना और सत्ताईस दिन। जी हाँ, यह व्यक्ति कितने साल का हुआ? तो यह व्यक्ति हुआ सोलह साल का पाँच महीने का और सत्ताईस दिन का। तो इस तरह से किसी भी व्यक्ति का एकदम करेक्ट साल, महीना और तारीख, दिन निकाला जाता है कि वह व्यक्ति कितने दिन का हुआ, कितने महीने का हुआ और कितने साल का हुआ। और एक उदाहरण देकर आपको अच्छे से समझा दे रहा हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। और वह उदाहरण इससे बिल्कुल भिन्न होगा क्योंकि उस उदाहरण में हम यह दोनों को छोटा करने वाले हैं और इन दोनों को बड़ा करेंगे। इसमें सिर्फ यह बड़ा था, लेकिन अगले उदाहरण में यह दोनों छोटा होगा और यह दोनों नीचे वाला बड़ा होगा, और तब हम घटा कर देखेंगे कि किस तरह से घटाया जाता है, तभी आपको अच्छे से और समझ में आ जाएगा। तो अब देखिए, यह उदाहरण आप समझ लीजिए और इसके बाद आप किसी का भी उम्र निकाल देंगे, कोई दिक्कत नहीं होगा। सिर्फ और सिर्फ इसको ध्यान से देखिए और समझिए। तो देखिए यहाँ पर हमने इस बार क्या किया है, इसको भी बड़ा कर दिए हैं और इसको भी बड़ा कर दिए हैं और इन दोनों को छोटा कर दिए हैं। देखिए एक बार जब आप मुश्किल प्रश्न समझ जाएंगे तो आसान वाले को तो एकदम आराम से बना देंगे। तो इसीलिए मैंने इस बार मुश्किल प्रश्न दिया है ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। और उसके बाद इससे तो मुश्किल होगा नहीं क्योंकि इसमें अब दोनों बड़ा है, यह नीचे वाला और ऊपर वाला दोनों छोटा है जिसको घटाना है। और इसको समझ लिए ना तो समझिए किसी का भी उम्र निकाल देंगे। तो इसको भी घटाएंगे और किधर से घटाएंगे यह हमेशा याद रखिएगा कि बाएं से दाएं जाएंगे। जी हाँ, जिधर डेट रहेगा ना उधर से घटाना शुरू करेंगे। और इसको कैसे लिखेंगे तो घटाना होगा तो आज के डेट जो होगा उसको हम पहले लिखेंगे और जो व्यक्ति का जन्म तिथि है उसको हम नीचे लिखेंगे। ठीक, तो इस प्रकार से हमने लिख दिया है।
तो देखिए इसको घटाने के लिए हम क्या करेंगे कि यहाँ पर हो गया बीस और नीचे में है बाईस, तो बीस में से बाईस तो इस तरह से घटेगा नहीं, तो यह हासिल लेगा किससे, अपने बगल वाले से हासिल लेगा। तो बीस हासिल लेगा इससे, यह महीना है यह साल है, तो यह महीना से हासिल लेगा तो एक हासिल लेगा, ठीक। तो इससे एक हासिल लेगा तो इसमें जाएगा तो तीस हो जाएगा, ठीक। समझिए यहाँ पर यह एक हासिल लेगा इससे, लेकिन एक महीना कितने दिन का होता है, तीस दिन का होता है ना, तो इससे हासिल लेगा एक, लेकिन इसमें जब जुड़ेगा तो वह तीस जुड़ेगा। तो पहले से बीस था और तीस जुड़ गया, तो अब कितना हो गया, यह हो गया पचास हो गया। बीस पहले से था और इससे एक हासिल लिया तो तीस हो गया, ठीक। यह याद रखिएगा हमेशा कि दिन जब भी हासिल लेगा तो उसमें तीस जुड़ेगा और महीना यदि हासिल लेगा तो उसमें बारह जुड़ेगा, ठीक, यही याद रखना है। तो यह तीस हो गया, तो अब जोड़ेंगे इसको तो हो गया पचास। अब तो आराम से घट जाएगा, पचास मले बाईस, इसमें से हम बाईस घटा दे रहे हैं तो यह हो गया दस, दस मले दो घटेगा आठ हो गया, और यहाँ पर चार, तो चार में से दो घटेगा दो, तो यहाँ पर हो गया अट्ठाईस, ठीक। अब देखिए यह था एक जो कि इसको हासिल दे दिया, अब तो इसके पास कुछ है ये नहीं है, तो यह क्या करेगा, इससे हासिल लेगा, ठीक, तभी तो पाँच घटेगा। और जब यह इससे हासिल लेगा तो इससे भी लेगा एक, लेकिन यह महीना है ना तो बारह बढ़ेगा, ठीक। देखिए एक साल में कितना महीना होता है, बारह महीना होता है, और इसीलिए यह बारह बढ़ जाएगा। इससे लेगा हासिल एक, लेकिन इसमें जाएगा तो क्या हो जाएगा बारह, तो यहाँ पर तो कुछ है ये नहीं है, तो यहाँ पर डायरेक्ट बारह हो जाएगा, और बारह में से पाँच घटेगा तो कितने बचेगा, सात बचेगा, ठीक, क्योंकि सात पाँच बारह होता है, तो बारह में से पाँच घटेगा तो सात बचेगा। अब देखिए यहाँ पर हो गया। अब जो हमारा घटाव का काम है अब है लास्ट में यहाँ पर, तो यह जो था एक एक था, तो यह हासिल दे दिया, तो यहाँ पर हो गया जीरो। तब यह हो गया ऊपर में 2020 और नीचे में हो गया 2003। तो अब देखिए यहाँ पर जीरो हो गया है, एक हासिल दे दिया है इसको तो, तो जीरो हो गया, तो यह हासिल लेगा तभी तो घटेगा, तो यह हो जाएगा दस, और दस होगा तो इसमें से तीन घटेगा तो यह हो जाएगा सात, और यह दो था तो एक हासिल दिया इसको तो यह हो जाएगा एक, तो यहाँ पर हो जाएगा एक, और यहाँ पर सेम अंक है तो कट कीजिए या जीरो लिखिए कोई बात नहीं, तो इसको हम जीरो लिख देते हैं। तो अब जो जिस व्यक्ति का हमने उम्र निकाला था उसका उम्र जो निकल कर आया वह यह आया कि अट्ठाईस दिन का हुआ, सात महीने का और सत्रह वर्ष का।